Hello Friends, Welcome to Important Study Point अगर आप किसी भी competitive exam की त्यारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत अच्छा platform है जहां पर आपको मिलेगी Maths, Reasoning, Current Affair, English और History, Political, Economics वगेरा जो की GK में include होंगी यहां पर आपको हर तरह की वीडियो बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी और सबसे बड़ी बात वो यह है Friends कि हमारे टीम ने जो ये चैनल आपके लिए त्यार किया है वो पूरण तरह से हिंदी में आपकी सेवा में समर्पित है और Friends हमारे टीम पूरी गारांटी के साथ आपको कह सकती है कि अगर आप लगातार तीन महीने हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहे तो आप अपने लक्षे को असानी से प्राप्त कर लेंगे तो Friends सबसे पहले आपको क्या करना होगा हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करना होगा आपको आपके सक्रीन पर हमारे चैनल के एड के नीचे सबस्क्राइब का ओप्षन मिलेगा सबसे पहले आप वहाँ पर क्लिक कीजिए नोटिफिकेशन के लिए बैल पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारे चैनल को लाइक भी कीजिए तांकि आपके पास हमारे डेली अप डेट अराम से पहुंच जाए और friends हमारे इस चैनल को आप जादा से जादा सब्सकाइब करवाएं, शेयर करें तांकि आपको हर तरह की knowledge इससे पराप्त हो सके तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो से all the very best friends Hello friends आज हम GKK science के question answer करते हैं तो इसे ध्यान से सुनिएगा देखिएगा तो first question हमारा है जो कि वो बहुत ही important है परदूशन नियंत्रन अनुशन्धान संस्थान कहां पर स्थीत है अन्शर इस हरी तुवार में तो next question है हमारा सेल फोन बनाने के लिए किस सामगरी का प्रयोग होता है अन्शर इस सेलू लोज तो हमारा next question है किसी तार काताप दोगुना कर देने पर इसका यंग परत्यस्था गुणनांक क्या है अन्शर इस घट जाएगा next question glycogen एक शम बहुलक है ये किस का बना होता है अन्शर इस glucose इकाईयो का next question सजीवो का सबसे परचूर मात्रा में रशायन कौन सा हो सकता है answer is gel next question टाइफाइड के टीके का आविशकार किस ने किया answer is A.E.Fig next question रख्त किस परकार का उत्तक होता है answer is शैयो जी तो हमारा next question जो very important है स्वेत रख्त कनिकाओ का ओसत जीवन काल कितना होता है answer is तीन चार दिन हमारा next question है परकास का वेग अधिक्तम होता है answer is निर्वात में निर्वात में next question मानव मस्तिस्क में कितने निल्य होते हैं answer is चार next question हमारा next question है वायू की आदरताम आपने के लिए कौन शाय यंतर परियोग में लाते हैं answer is हाईग्रो मीटर हमारा next question है कौन शाय अंग पित का स्रावन करता है answer is यक्रित हमारा next question है कौन शाय अनाश्य का कारिया नहीं है answer is वशा का पाईशी करण next question पास्चन की प्रकिरिया का पहला चरण क्या है answer is आहरन next question जूट फाइबर किश का भाग होता है answer is फ्लोम next question है हमारा आवर्ट सारनी में कितने अतात्वे होती है answer is बाइस next question है हमारा पास्कल किसकी इकाई है answer is दाब की answer is दाब की next question प्रित्वी की आयू का आकलन किस से किया जाता है answer is यूरेनियम डेटिंग से next question अलफा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी answer is रदर फोर्ड ने next question है परम ताप का मान कितना होता है answer is दोसो तियेतर डिगरी celsius next question अमोनिया कलोराइड का जलिये विलियन क्या होता है answer is खारिये next question है lpg का मुख्य घटक क्या है answer is ब्यूटेन next question है जोकि very important है जीव विज्ञान शबद का परियोग सबसे पहले किसने किया था answer is लेमार्क और ट्रेविरेनस next question जन्तु विज्ञान के जनक कोन है answer is अरस्तु next question है गाजर क्या है answer is जड next question है जोकि very important है नास पति का कोन साभाग खाया जाता है answer is गदेदार पुस्प next question रबड के वलनी करण के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है answer is sulfur next question आग भुजाने वाली गैस कौन शी है अंशरीज कारबन डाई अकसाइड next question सुस्क बर्फ क्या होती है answer is ठोस कारबन डाई अकसाइड next question नीमबो खटा किस के कारण होता है answer is साइट्रिक आमल के कारण next question है हमारा नेप्थिलन का मुख्य स्त्रोत क्या है answer is कोल तार हमारा next question है जो की very important है हीरे के खवनीजिय बनावट क्या है answer is कारबन next question अशरू गैस क्या है answer is ammonia next question है सुस्क सेल की थनातमक छड किस की है answer is ग्रेफाइट next question है वायू में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस होती है answer is nitrogen next question next question झाल झाल